Hello viewers, welcome to Finstreet. आज की वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही अच्छा एजुकेशनल कंटेंट लेकर आए हैं cryptocurrencies के रिलेटेड, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं prediction मार्केट्स के बारे में और ऐसे पांच प्लेटफॉर्म्स के बारे में जहां पे आप प्रेडिक्शंस करते हुए अपने ट्रेड्स लगाते हुए अर्न कर सकते हैं रिवॉर्ड्स और cryptocurrencies. Prediction मार्केट्स के बारे में तो हमने पुरानी वीडियोस में आपको बता ही दिया है कि कैसे आप अपने स्किल्स को यूज़ करते हुए अलग अलग cryptocurrencies में प्रेडिक्शंस क्रिएट कर सकते हैं और उस प्रेडिक्शंस के बेसिस पे आप अर्न कर सकते हैं ढेर सारे रिवॉर्ड्स cryptocurrencies में ही। और ये मार्केट्स जो है वो फ्यूचर है cryptocurrencies का, because बहुत ही तेज़ी से इनके यूज़र बेस बढ़ते जा रहे हैं और बहुत ही तेज़ी से इसकी एक्सेप्टेंस बढ़ती जा रही है। तो बिना किसी देरी के हम आपको बताते हैं उन पांच प्लेटफॉर्म्स के बारे में जहां पे आप प्रेडिक्शंस जो हैं वो लगा सकते हैं। सबसे पहले और सबसे टॉप पे most used prediction market in the cryptocurrency world है Polymarket, जो कि एक डिसेंट्रलाइज्ड मार्केट है, यानी कि इनका कोई पर्टिकुलर ओन कंट्रोल्ड या रेगुलेशन बॉडी नहीं है। तो एकदम डिसेंट्रलाइज्ड मार्केट है जहां पे यूजर्स ट्रेड कर सकते हैं एकदम मोस्ट डिबेटेड इवेंट्स में जो ग्लोबली डिबेट किए जा रहे हैं। यानी कि इसमें आप सिर्फ cryptocurrencies पे ही नहीं आपको प्रेडिक्शंस करनी, आपको अलग अलग जो भी ग्लोबल डिबेटेड टॉपिक्स है वहां पे भी आपको प्रेडिक्शंस करने का मौका मिलता है। For example corona virus, for example politics और cryptocurrencies और एनी अदर टॉपिक, जितनी भी डिस्कशंस यहाँ चल रही हैं, डिबेट्स यहाँ चल रही हैं, उसमें आप प्रेडिक्शंस लगा सकते हैं और आपको यहाँ पता चल सकता है कि मार्केट की सेंटिमेंट क्या है, कि कितने लोगों ने क्या प्रेडिक्शन लगाई है एक पर्टिकुलर इवेंट के बारे में, और आप मार्केट सेंटिमेंट को देखते हुए अपने रियल लाइफ डिसीजन जो है वो और बेटर बना पाएंगे। Polymarket 2020 में लॉन्च हुआ था इथेरियम के E R C twenty protocol पे ही, और इनका एम था कि वो एकदम मिस इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करने से रोके और Polymarket की जो प्रेडिक्शन है वो लार्जली जो है वो स्टेटेड होती है with the real world events. इनके की फीचर्स हैं कि यहाँ पे cryptocurrencies को इस्तेमाल करते हुए प्रेडिक्शन लगाई जा सकती है। इनका यूजर फेस बहुत ही सिंपल है इस्तेमाल करना, because यहाँ पे सिर्फ दो ऑप्शंस और दो आउटकम्स अवेलेबल होते हैं एक प्रेडिक्शन के, येस और नो में। तो आपको अपनी स्किल्स और रिसर्च को यूज करते हुए सिर्फ इवेंट्स को प्रेडिक्ट करना है येस और नो में कहते हुए, और एक सेंट्रलाइज्ड रेजोल्यूशन निकल के आता है इनका Polymarket पे। और करंटली अगर हम इनकी अमाउंट बताएं कितना ये रेज कर चुके हैं, तो अर्ली स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट में ही इन्होंने फोर मिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा जो है वो रेज कर लिए हैं। तो ये था Polymarket. इसके बाद सेकंड हम आपको बताते हैं डेल्फी। डेल्फी भी एक distributed social media prediction market है जो इथेरियम नेटवर्क पे ही बनाई गई है। एशिया में ये लोकेटेड है, इनकी ऑफिसेज और इनकी ऑपरेशनल टीम जो है वो एशिया में है, और इनका इनिशियल लॉन्च हुआ था ताकि प्रिडिक्ट की जा सके cryptocurrency market स्पेसिफिकली, लेकिन अब ये एक्सपैंड कर रहे हैं with the time to real life events also. अगर हम इनके फीचर्स के बारे में आपको बताएं तो इनकी ट्रांजैक्शन स्पीड काफ़ी फास्ट है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली यूज़र इंटरफेस के साथ साथ फास्ट ट्रांजैक्शंस भी पॉसिबल होती हैं यहाँ पे, क्योंकि uh, बाकी प्लेटफॉर्म से ज़्यादा इनका जो जो स्पीड ऑफ ट्रांजैक्शंस है वो ज़्यादा होती है, इसलिए यूज़र यहाँ इन्हें प्रेफर कर लेते हैं। यहाँ पे अलग अलग cryptocurrencies की ट्रेडिंग पॉसिबल है। यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे आप डेल्फी के DPY टोकन को यूज़ करते हुए ट्रेड्स जो हैं वो लगा सकते हैं और आपकी प्रोबेबिलिटी भी रिफ्लेक्ट हो जाएगी कि क्या आपका ट्रेड जो है वो सही जा रहा है, मार्केट सेंटिमेंट के अकॉर्डिंग जा रहा है या नहीं। और इनका भी जो ओरेकल है वो एकदम सेंट्रलाइज्ड है। इसके बाद हम आपको बताते हैं थर्ड मार्केट के बारे में, जिसका नाम है स्टॉक्स, STOX। स्टॉक्स भी एक और open source blockchain prediction market है जो इथेरियम के E twenty, E R C twenty protocol पे ही बेस्ड है। इनका एम था, स्टॉक्स का जो एम है वो ये था कि बाकी सब cryptocurrency prediction मार्केट्स की तरह ये वर्क कर पाए और एकदम डिसेंट्रलाइज्ड तरीके से ये काम कर पाए। और एसेंशियली इनका जो डिसेंट्रलाइज्ड प्रैक्टिकल फ्रेमवर्क है वो भी prediction मार्केट्स को जो है उस पर काम करता है। और ये 2018 में, यानी कि आज से तीन साल पहले ये लॉन्च हुई थी और तब से काफ़ी सिग्निफिकेंटली ग्रो कर चुकी है। और इनका मार्केट कैप जो है इनके नेटिव टोकन का, STX टोकन का, वो 1.18 मिलियन पे जा पहुंचा है। अगर हम आपको स्टॉक्स के फीचर्स के बारे में बताएं तो स्टॉक्स जो है वो एकदम डिसेंट्रलाइज्ड prediction market है, जहां पे कोई भी real world real life events पे आके मार्केट को प्रेडिक्ट कर सकता है। यहाँ पे STX टोकन को यूज़ करते हुए ही ट्रेड्स लगाए जा सकते हैं। यहाँ पे STX टोकन को इस्तेमाल करते हुए ही अलग अलग प्रेडिक्शंस जो हैं वो लगाई जा सकती हैं। और यहाँ पे सिंडिकेट पेमेंट्स और ओरेकल पेमेंट्स भी की जा सकती हैं STX पे। यहाँ पे बैंकॉर जो है, बैंकॉर टोकन उसे यूज़ किया जाता है और एज अ लिक्विडिटी रिजर्व जो है वो BNT टोकन यानी कि बैंकर टोकन को यूज़ किया जा सकता है इस प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि एक पीयर टू पीयर प्रोटोकॉल है जो यूटिलाइज करता है एक सिंगल करेंसी, तो इनकी वॉलेटिलिटी और उनको पोटेंशियल को थोड़ा बैलेंस आउट करने के लिए बैंकर टोकन को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है ताकि STX और BNT जो है उनसे वॉलेटिलिटी को मैनेज किया जा सके। और अब हम आते हैं फोर्थ प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है ओमेन। ओमेन जो है वो भी एक prediction market का प्लेटफॉर्म है जो डिसेंट्रलाइज्ड है और बिल्ट है ऑन द फ्रेमवर्क जो डेवलप किया गया है नॉइसेस के थ्रू, और ये लॉन्च किया गया था बाय DX डाओ। ओमेन जो है वो एक ओपन फ्रेमवर्क है जो अलाउ करता है किसी भी पार्टिसिपेंट को कोई भी प्रेडिक्शन क्रिएट करने में मार्केट के किसी भी टॉपिक से रिलेटेड। और अगर हम इसके की फीचर्स की बात करें और आपको बताएं डिटेल में कि क्या क्या इसके की फीचर्स हैं, तो यहाँ पे मार्केट क्रिएटर्स के पास एक एबिलिटी होती है कि वो कस्टमाइज कर सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एस्पेक्ट्स मार्केट के, इंक्लूडिंग उनके आउटकम्स, उनकी रेजोल्यूशन की डेट और उनकी कैटेगरी खुद। और उसके बाद यूजर्स बहुत ही वैरायटी ऑफ एसेट्स को यूज़ कर सकते हैं as a collateral token. Noises के खुद के OWL टोकन को भी यूज़ कर सकते हैं और उसके अलावा भी इनके पास थोड़े ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये एक ऐसा ऑरेकल है जहाँ पे अलग अलग कनेक्शंस पॉसिबल होते हैं जो अलाउ करते हैं डेटा को ट्रांसमिट करने में प्लेटफॉर्म से रियल वर्ल्ड के अंदर। और यही प्लेटफॉर्म है जो यूज़ करता है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, जहाँ पे रियल वर्ल्ड डेटा को यूज़ करके डिसीजंस बनाए जाते हैं और रिजल्ट्स निकाले जाते हैं।
2017 की अगर हम बात करें तो नॉइसेस की टीम जो है उन्होंने रेस कर लिए थे 12 मिलियन से भी ज़्यादा यूएस डॉलर्स और इनका आईसीओ अभी तक का फास्टेस्ट एवर आईसीओ डिक्लेयर किया गया है ओमैन की टीम का। और अब हम फिफ्थ प्रोजेक्ट की बात करें तो उसका नाम है ऑगर, AUGUR। ऑगर भी एक डिसेंट्रलाइज्ड prediction market है जो इथेरियम के ERC20 प्रोटोकॉल पे ही एस्टैब्लिश की गई थी और इसकी डेवलपमेंट 2014 में स्टार्ट हो गई थी, लेकिन इसे लॉन्च उसके थोड़े वक्त के बाद किया गया था। और ऑगर जो है वो एकदम पायनियर है क्रिप्टो prediction मार्केट्स के लिए और एम करती है कि एकदम डेमोक्रेटाइज कर दिया जाए पूरा के पूरे फाइनेंस के प्रोसेस को। जुलाई 2018 में ऑगर का ऐसा पहला वर्जन था जो पब्लिक में रिलीज़ किया गया था और इसके फीचर्स तब सबके सामने आए थे कि कैसे ये एकदम फुली डिसेंट्रलाइज्ड है। यहाँ पे इनफैक्ट करेंसीज में ट्रेडिंग भी पॉसिबल है और यहाँ पे स्टेबल कॉइन्स को यूज़ किया जाता है ताकि वॉलेटाइल मार्केट्स से थोड़ा दूर रखा जा सके क्रिप्टो करेंसीज के यूज़र्स को। और ट्रेडिंग फ़ी इनकी बहुत ही मिनिमल है, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में इनकी ट्रेडिंग फ़ी होती है और इनकी भी टोकन सप्लाई को कैप किया गया है 11 मिलियन REP टोकन्स पे। और इसके बाद इंसेंटिवाइज किया गया है इनके कम्युनल रेजोल्यूशन सिस्टम को, जिससे जो है रिजल्ट्स निकाले जाते हैं और जितनी भी प्रेडिक्शंस यहाँ हो रही है उसके रिवॉर्ड्स उस बेसिस पे दिए जाते हैं। इनका भी जो आईसीओ है वो 2018 में लॉन्च हुआ था, उन्होंने रेज कर दिए थे 5 मिलियन यूएस डॉलर्स और ऑगर का वर्जन 2 भी अब लॉन्च हो चुका है उनके मेन नेट पे और सपोर्ट करता है डाई स्टेबल कॉइन्स जो इफेक्टिवली यूज़ हो रहे हैं ताकि मार्केट वॉलेटिलिटी को जो है कवर किया जा सके। तो आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि prediction मार्केट्स क्या होती हैं और कैसे आप अलग अलग prediction मार्केट्स के अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे जाते हुए प्रिडिक्शंस कर सकते हैं cryptocurrency market में, अपनी ट्रेडिंग जर्नी को एक स्टेप और आगे लेकर जा सकते हैं ताकि आपकी cryptocurrency की जर्नी जो है वो चलती रहे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम ऐसी वीडियोज़ और लेकर आएँ आपके लिए, आपका जो है आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you users for watching this video. We will be right back with another video on the cryptocurrency world very soon.